केदारनाथ धाम के कपाट बंद होने से एक दिन पहले बाबा केदारनाथ की पंचमुखी हन उत्सव मूर्ति आज प्रातः मंदिर पहुँची। इस अवसर पर बद्रीनाथ केदारनाथ मंदिर समिति पर बी के टी सी अध्यक्ष अजय अजेंद्र अजय पंचमुखी उत्सव मूर्ति की पूजा अर्चना में शामिल हुए। तीन नवंबर भैयादूज के पावन अवसर पर सुबह आठ बजकर तीस मिनट पर शीतकालीन हेतु बंद हो जाएँगे। कपाट बंद होने के बाद बाबा केदारनाथ की पंचमुखी उत्सव मूर्ति विभिन्न पड़ाव में प्रवास के बाद शीतकालीन गद्दी स्थल से ओमकारेश्वर मंदिर उखी मठ पहुंचेगी। इसी क्रम में आज भगवान केदारनाथ जी की पंचमुखी मूर्ति को भंडार से बाहर लाया गया, जिस पंचमुखी उत्सव मूर्ति को पुजारी शिवशंकर द्वारा कर, स्नान कराया गया। धर्माधिकारी ओंकार शुक्ला, वेदपाठी स्वयंवर श्रीमवाल पूजा अर्चना संपन्न की तथा श्रद्धालु ने आपको बता दें चले पंचमुखी उत्सव मूर्ति के दर्शन किए। मंदिर की परिक्रमा के बाद भगवान केदारनाथ की पंचमुखी उत्सव मूर्ति डोली को मंदिर परिसर में विराजमान कर दिया।
हिमालय की परंपरा है षण्मासे पूजतो देवो षण्मासे मानवस्थिता। छह महीने इस दिव्य स्थान पर देवताओं के द्वारा पूजा होती है और छह महीने मानवों के द्वारा पूजा होती है। अक्षय तृतीया से भैया दूज तक जो समय होता है वो जीवात्मा का दर्शन का, भगवान श्री केदारेश्वर जी के दिव्य ज्योतिर्लिंग का और उपासना का समय रहता है। भैया दूज तीन नवंबर को भगवान के कपाट बंद किए जाएँगे। भगवान का कपाट का श्रीमंगल भैया दूज के दिन होगा। वह सिर्फ मानवों के लिए। छह महीने जब कपाट बंद हो जाते हैं, भगवान शिव को दिव्य समाधि दी जाती है। उससे पूर्व की परंपरा यह है कि यहाँ पर जो इसके इस क्षेत्र के भू क्षेत्रपाल मुकुंद देव, इस क्षेत्र के क्षेत्र नायक भुकुंड भैरव जी, उनका दिव्य पूजन होता है। सर्वप्रथम उनके कपाट बंद किए जाते हैं। उसके बाद श्री केदारेश्वर ज्योतिर्लिंग के दिव्य कपाट श्रीमंगल किए जाते हैं। और जब श्री भैरवनाथ जी के कपाट बंद हो जाते हैं, उसके बाद यहाँ पर भगवान श्री केदारनाथ जी का जो दिव्य श्रृंगार होता है, वह दिव्य श्रृंगार सूक्ष्म में बदल जाता है। भगवान वैराग्य स्वरूप में आ जाते हैं। भगवान की जो दिव्य आरतियाँ होती हैं वह सीमित स्वरूप में की जाती हैं। और ठीक भैयादूज के दिन भगवान श्री केदारनाथ जी का जो दिव्य ज्योतिर्लिंग है, चार प्रहर की पूजा होती है। भगवान शिव को विभूति समाधि दे करके छह माह के लिए कपाट बंद किए जाते हैं। भगवान का दिव्य अखंड ज्योत जला करके भगवान का जो उत्सव मूर्ति है, भोग मूर्ति, यहाँ से तीन दिन की पैदल यात्रा के बाद दिव्य अनेक अनेक पड़ावों से दिव्य दर्शन देते हुए भगवान सभी भक्तों का जो छह माह तक भगवान शिव की ये तपस्थली है, यहाँ से जो भगवान का विग्रह है वो अपने शीतकालीन प्रवास, जहाँ पर भगवान श्री केदारनाथ जी की दिव्य गद्दी स्थली है उखीमठ ओंकारेश्वर मंदिर, वहाँ भगवान का छह महापूजन होता है भोग मूर्ति स्वरूप में, उत्सव मूर्ति स्वरूप में, और यह दिव्य परंपरा इस दिव्य हिमालय की है।